हेलो अबरिवन लेक्टर नम्र थर्टीन सॉलिशनन कोई एटिव प्रोपरटी में हम लोग डिसकस करेंगे थर्ड कोई जॉक्षिनिन फ्रीजिंग पॉइंट मतलब आप कोई सॉल्वेंट से कोई सॉलूशन बना रहे हो तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट लोगर हो जाएगा जिसे मैंने ग्राफ लिया यहां पर वेपर प्रेसर वर्सेस टेम्प्रेचर तो यहां पर इसको टच किया तो यह हो गया तो हम यहां से देख सकते हैं कि T F is less than T naught F तो डिल्टा T F का फर्मुला क्या आगया है यहां से हमारे T naught F minus T F इस इस डिपरेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट है न और according to colligative property root delta T F is directly proportional to molality तो delta T F क्या हो गया I into यहां पर हम लोग constant लेगे KF into M जैसे हम लोगों ने elevation मिलिया था KV और उसका नाम क्या था? Molar elevation constant उसी तरह से यहां पर KF का क्या नाम होगा? Molar depression constant और हम लोग KF को cryoscopic constant भी कहते हैं क्या कहते हैं? cryoscopic constant अगर I1 है तो delta T F क्या हो जाएगा? delta T F is equal to I1 है तो KF into M और KF को लोग लिख सकते हैं cryoscopic constant क्या कह सकते हैं? cryoscopic constant और KF का formula होता है R into T naught F into M solvent upon M solvent upon 1000 into delta H fusion ठीक है? और water का KF क्या लेंगे? water का KF होता है 1.86 Kelvin केजी पर मॉल Kelvin केजी पर मॉल तो इस तरह से हम लोग किसी भी solution का freezing point कैलकुलेट कर सकते हैं एक छोटा सा एक्जामपल हम लोग यहां पर देखेंगें जिससे कि हम दोरों चीजों को relate कर सकें एक boiling point और freezing point और RLVP अभी तक हमने जितना ही पढ़ा है अब देखो जैसे माल लो हमने लिया 0.1 molar NaCl ठीक है? और एक लेते हैं 0.1 molar यूरिया और अब आपको इसको A लिख दिये इसको B लिख दिये आपको बोला compare पहला है है RLVP, second है delta TB, third है TB, fourth है delta TF and fifth है TF तो देखो अपने को क्या करना है? comparison करना है इन colligative properties का तो सबसे पहले जब हम RLVP की बात करेंगे तो देखो दोनों का molarity तो same, concentration same है लेकिन number of particle किस में ज़्यादा होगा? first वाले में तो हम क्या कहेंगे? A more than B, ठीक है? क्योंकि उसका i ज़्यादा है, second, delta TB, अगर i ज़्यादा है तो delta TB is directly proportional to i, तो हम क्या कहेंगे यह से? कि delta TB भी A का ज़्यादा होगा B से? अच्छा, अगर delta TB ज्यादा है तो delta TB के लिए क्लिए क्या लिखवायत है? delta TB equal to TB minus T not B, तो देखो क्या delta TB directly proportional to TB है? तो अगर delta TB directly proportional to TB है तो हम यही लिख सकते A more than B now delta TF, delta TF is directly proportional to M and delta TF is directly proportional to I, तो इसका मतलब यह भी क्या हो जागा? A more than B और उसके बाल TF की बात करें, तो delta TF equal to T not F minus TF, मतलब यहाँ से क्या conclusion निकला? कि delta TF जो है, वो inversely proportional to TF है, तो अगर delta TF inversely proportional to TF है, मतलब हम कहेंगे A less than B तो दो important point ध्यान रखना है, delta TB TB के directly proportional होता है, जबकि delta TF, TFK inversely proportional होता है, ठीक है? तो इस तरह से सारे colligative property आपसमें interrelated है, in the next lecture we will be discussing with fourth and last colligative property that is osmotic pressure, thank you खर तो जो बहाँ से क्यांदा स्वी स्थी आपस्ड़ory कि का सवी मत्या कम झारे ऐक थाना आपस्शवाच्णाब की आपस्पश्वाब का रखना से क्या टु़ मतलब थे आवाँ है, आपस्शमी है.